दोस्तो भगवान स्रीहरी विष्णु के द्वारा गंड भेरूड अवतार लेने की कथा नरसिंह अवतार से जुड़ी हुई है यह अवतार भगवान स्रीहरी विष्णु का अति भायानक रूप था जो उन्होंने नरसिंह अवतार के बाद लिया था इस अवतार में उन्होंने दो मुख वाले पक्षी का रूप धारन किया था जिसका वर्नन कई एतिहासिक धर्म अस्थलों पर मुर्तियों के रूप में मिलता है आज के अपने इस वीडियो में हम आपको भगवान सिरहरी विष्णू के गंड भेरूड अवतार लेने की संपून कथा के बारे में बतलाने जा रहे हैं वो आधा सरीर मानों का था हिरना कस्यप का बद करने के बाद भी भगवान नर्सिह का क्रोध सांत नहीं हुआ था उए फुफकार मारते हुए इधर उधर घूम रहे थे यह देखकर तीनों लोकों में भै व्याप्त हो गया तब सभी देवता तत्धायत भगवान सीव से सहाय यह अवतार सिह, मनुस्य, भैरव तथा बीर भदर का मिला जुला रूप था जिसके भयानक पंजे, चोंच तथा दो गडूर पंग थे भगवान सीव ने सरफ अवतार की सहायता से नर्सिह अवतार को अपने पंजे में जकड दिया तथा आकास में उड़ गए उन्होंने चोंच मार के नर्सिह अवतार को गहायल कर दिया तथा उनके सरीर को अत्यधिक छती पहुँचाई भगवान विश्णु का नर्सिह अवतार पहले से ही क्रोध की अगनी में जल रहा था और यह देखकर उन्हें और भी जादा क्रोध हा गया इसके पहस्चात उन्होंने इस से भी भयानक अवतार का रूप ले लिया जब सभर अवतार नर्सिह अवतार पर आक्रमन करके उसे नुकसान पहुचा रहा था तब भगवान नर्सिह ने उससे भी बड़े तथा भयानक अवतार को धारन किया जो दो मुखवाला पच्छी था इस अवतार को गंड तक भीसन युद्ध हुआ जिसमें अंत में सरव अवतार की हार हुई और वह पुना भगवान शीव में समागे उसके पाश्चात भगवान श्री विश्णु के रूप में गंड भेरुड अवतार का क्रोध सांथ हो गया तथा वह भी स्रीहरी में समागे अलग-अलग पुरा जो सरव तथा गंड भेरुड अवतार लेने की कथा को नकारती है दोस्तो अन्य मानेताओं के अनुसार भगवान सिव के सरव अवतार ने नरसी अवतार का बध कर दिया था तथा उसके पाश्चात अपने सिव रूप में समागे थे एक अन्य कथा के अनुसार मा देवी के उगर रूप परतेंग गिराने सरव तथा गंड भेरुड के बीच हुए युद्ध को सांत करवाया था तो दोस्तो यह थी एक छोटी सी जानकारी भगवान सिरहरे विष्णू के गंड भेरुड अवतार की उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारे वीडियो भांते रहिए धन्यवाद जय हिंद